नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं डीपी आज एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हूँ। आज का मेरा टॉपिक है, जैसा कि आप लिखा हुआ देख रहे हैं, eSIM. eSIM, SIM card आप जानते होंगे, जो कि मोबाइल फ़ोन में लगाया जाता है, बिना उसके मोबाइल नहीं चलता है, आप जानते हैं ये चीज़। इसी में एक नया कॉन्सेप्ट आया है eSIM, इधर पिछले चार पाँच सालों से चल रहा है। तो सबसे पहले आइए हम जानते हैं सिम क्या होता है। तो सिम का फुल फॉर्म होता है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल, तो ग्राहक पहचान मॉड्यूल, जो ग्राहक जो इसको यूज करेगा उसकी पहचान के विषय में बताती है। अच्छा, अब इसी में एक शब्द आता है सिम, eSIM. eSIM का मतलब होता है एम्बेडेड सिम, ई का मतलब होता है embedded, E M B E D E D, आप लोग देखोगे एम्बेडेड माने धसा हुआ किसी चीज़ में। तो एम्बेडेड सिम, सिम का मतलब ये हुआ कि इसमें मोबाइल के सॉफ्टवेयर में सिम लगा रहता है। इसमें अलग से ऐसे मोबाइल्स में, ये मोबाइल बनते वक्त ही ये कर दिया जाएगा, ऐसे मोबाइल्स में अलग से सिम कार्ड डालने की ज़रूरत नहीं होती है, उसी मदरबोर्ड में ही सब बना दिया जाता है इसके मोबाइल के। और इसमें क्या होता है, इसे टेलीकॉम कंपनीज के द्वारा ओवर द एयर एक्टिवेट किया जाता है, ओवर द एयर, ठीक है। और बदले में जो सिम वगैरह लगाने की जगह जो बचती है उसका बहुत सारा उपयोग मोबाइल कंपनियों द्वारा अलग-अलग फीचर्स को जोड़ने में किया जाता है। इससे फ़ायदा भी होता है, कोई नुकसान भी नहीं होता है और नए-नए फीचर्स भी आ जाते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि इसको, इसके क्या फ़ायदे हैं, पहले तो ये हम जान लें, तब तो हमारा काम बनेगा। तो पहली बात तो इसका फ़ायदा ये है कि बार-बार जब आपका मोबाइल खो जाता है या आप कहीं जो है वो करते हो, मोबाइल बदलते हो, तो उस समय जो है सिम कार्ड नया डालते हो, सिम कार्ड मतलब निकाल के डालते हो तब वो चलता है। यहाँ सिम कार्ड का कोई चक्कर नहीं। नेटवर्क स्विच करना भी बहुत आसान काम है इसमें। आज आप वोडाफोन का यूज कर रहे हो, कल आप रिलायंस का यूज कर सकते हो, जियो का, परसों आप एयरटेल का यूज कर सकते हो। अच्छा, अगर आ, मतलब कि वैसे टेम्पोरली अगर आपको बदलना है तो और आसान काम है, मतलब टेम्पोरली भी बड़े आसानी से बदल जाता है, समझ रहे हैं। कुछ एसएमएस वगैरह दो तीन करना पड़ेगा और बस आपका काम बन जाएगा। सिम आपका स्विच ओवर नेटवर्क बदल देगा। अच्छा, एक बात और है कि एक eSIM में, eSIM जब लगाया जाएगा एम्बेडेड सिम, तो इसमें पांच वर्चुअल सिम कार्ड स्टोर किया जा सकता है, इतनी सुविधा रहेगी। पांच अलग-अलग नंबर आप यूज कर सकते हो। अभी तो पांच नंबर के लिए पांच सिम लगाने पड़ेंगे, भले वो नैनो सिम हो।
माइक्रो सिम है। तो ये चीज़ है इसमें इसमें कुछ फ़ायदे हैं। अच्छा ये लगातार ट्रैक होता रहता है। मान लिया आपका मोबाइल खो गया, अब जो यूज़र होगा वो मोबाइल को यूज़ तभी कर पाएगा जब आपका नंबर उम्बर बदलवाए। उसके लिए कंपनीज के साथ जुड़ करके, उस पर्टिकुलर कंपनी के साथ जुड़ करके उसको प्रोसेस करना पड़ेगा, इसमें वो पकड़ा जाएगा। तो इसमें मोबाइल को ट्रैक करना भी आसान कर देता है, ये भी एक फ़ायदा है। अब सवाल ये पैदा होता है फिर तब तो ये हर जगह होना चाहिए। हाँ, ये होना चाहिए, हो भी रहा है, लेकिन धीरे धीरे हो रहा है, स्टेप वाइज स्टेप हो रहा है। आजकल जो लेटेस्ट ब्रांड निकाल रही हैं कंपनियां मोबाइल की, अपनी मोबाइल लेटेस्ट मोबाइल जो निकल रहे हैं उनमें ई एम्बेडेड सिम का ही कॉन्सेप्ट दिया जा रहा है, नॉर्मल सिम का कॉन्सेप्ट ही ख़त्म हो रहा है। अच्छा, जब ये नॉर्मल सिम ख़त्म हो जाएगा तो कंपनियों को जो अभी सिम बेचने के लिए इतना खर्च करना पड़ता है वो सब नहीं रहेगा। सवाल ये पैदा होता है इसका नुकसान क्या है? नुकसान भी कुछ न कुछ होगा। तो इसके नुकसान बहुत कम हैं, बहुत कम है, वो ज़बरदस्ती बनाए गए हैं। पहली बात तो हर समय आप ट्रैक होते रहेंगे। अभी आपने जो है, अभी आप हर समय ट्रैक नहीं हो रहे हो, लेकिन जैसे ही इसी में घुसोगे तो अपने आप ट्रैक होते रहोगे। ठीक है। इससे जो है, अच्छा ये जो स्विच ओवर की बात हो रही थी कि स्विच कर दिया जाए, मतलब कि क्या कहते हैं, नेटवर्क चेंज कर दिया जाए, तो ये इतना आसान नहीं होता। या एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में जब स्विच को, मतलब कि वो ट्रांसफ़र अपना वो नंबर को एक्टिवेट कराओगे तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, हाँ, उसको स्विच करना इतना आसान नहीं होता। कई एस एम एस वगैरह भेजे जाते हैं, वेरिफिकेशन वगैरह होता है, तब जा कर के आप स्विच कर सकते हो एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क। बस, बाकी और कुछ बहुत ज़्यादा नुकसान फ़ायदा नहीं है। अच्छा, एक खबर दैनिक जागरण में आई हुई है, तो आप लोग चाहें तो दैनिक जागरण का पिछले एडिशंस में आप देख सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक ई एडिशन में भी है उसके। उम्मीद करता हूँ कि आपको eSIM के विषय में तो कुछ जानकारियाँ मिली होंगी, और अगर ये जानकारी आपको बढ़िया लगी हो, ज्ञान से परिपूर्ण लगी हो, तो आप इसको जो है लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए वीडियो को। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।